Hello guys, मैं करण चौधरी आप सभी का स्वागत करता हूं apex क्लासेस के अंदर। आज जो बच्चों अपन बात करने वाले हैं वो बात करेंगे sainik school का जो एंट्रेंस एग्जाम हुआ था 2018 के अंदर, इसके अंदर जो आपका जो पेपर हुआ था सिक्स्थ क्लास का, इसके अंदर reasoning के कैसे क्वेश्चन आए थे, कैसे क्वेश्चन नहीं आए थे। reasoning के क्वेश्चन आते हैं आपको पता है 25 और एक क्वेश्चन होता है 2 नंबर का, तो आपकी reasoning आती है 50 नंबर की। तो आज जो 2018 का जो पेपर हुआ था Class 6 का, जो reasoning के क्वेश्चन आए थे उन क्वेश्चनों की अपन बात करते हैं। इस पेपर को अपन सॉल्व करके देखते हैं कैसे क्वेश्चन आए थे एग्जाम के अंदर, कैसे पैटर्न के क्वेश्चन आते हैं। अब जैसे नया जो भी पेपर होगा उसका पैटर्न यही रहेगा। अब क्वेश्चन चेंज हो जाएंगे, वैल्यू चेंज हो जाएंगी, बाकी पैटर्न क्या रहता है एग्जाम का हर बार लगभग एक जैसा रहता है। ठीक है, चलो बात करते हैं इसके क्वेश्चनों की। तो ये है आपका इस पेपर का फर्स्ट नंबर क्वेश्चन। क्वेश्चन पूछा गया है आपको सीरीज का। तो देखो सीरीज का सबसे ज्यादा जो सीरीज के क्वेश्चन आते हैं वो आते हैं नंबर सीरीज के। नंबर इसके अंदर मतलब नंबर लिखे होना चाहिए, 1 2 3 4 5 20 जो भी है नंबर लिखे होने चाहिए, राइट। चलो <coughs> यहां पर देखो, आप सबसे पहले जब भी नंबर सीरीज का कोई क्वेश्चन आए तो सबसे पहले आप जो लॉजिक लगा के देखो वो लॉजिक लगाना नंबर के अंदर जो डिफरेंस आ रहा है वो डिफरेंस कितना कितने का रहा है। तो यहां पर देखो सबसे पहले यदि मैं बात करूं 20 और 30 के बीच में जो डिफरेंस आया है वो बात करेंगे अपन, डिफरेंस है आपके 10 का। यदि इन दोनों के बीच में डिफरेंस की बात करें तो इन दोनों का डिफरेंस कितने का आ रहा है, 12 का, राइट। अब देखते हैं कि इनके बीच में और डिफरेंस कितने का है। अब देखो सामने एक बात सोचो, पहले डिफरेंस है 10 का, फिर 12 का, फिर क्या 14 का डिफरेंस हो सकता है क्या? बिल्कुल हो सकता है। तो जोड़ के देखो, क्या ऐसा लॉजिक तो लगा दे अपन, क्योंकि इसके अंदर 14 जोड़ना पड़ेगा ना। तो देखो ये कितने हो गए, 5, 4 और 2 कितने हो गए, 6 हो गए, 4 और 1 कितना हो गए, 5। क्या 56 ऑप्शन के अंदर है कि नहीं है? अपने डिफरेंस कितने का निकाला, 14 का। लेकिन ऐसा लॉजिक भी तो लग सकता है कि यहां पर 10 का डिफरेंस था, 12 का, फिर 10 का भी हो सकता है। 10 का होता तो यहां पर आपका आंसर कितना आता, 52 आता। क्या ऑप्शन के अंदर 52 है? नहीं है। इसका मतलब ये लॉजिक नहीं था। लॉजिक कौन सा था, डिफरेंस दो दो बढ़ रहा था, 10 का डिफरेंस था, फिर 12 का था, फिर 14 का था। इस प्रकार से आपका क्या था, डिफरेंस था। तो बड़ा आसान क्वेश्चन है। जब भी नंबर सीरीज का क्वेश्चन है सबसे पहले आप ये लॉजिक लगा के देखोगे कि इनके बीच में <laughs> इनके बीच में जो डिफरेंस आ रहा है वो डिफरेंस कैसा है। यदि डिफरेंस का लॉजिक नहीं लगे तो फिर स्क्वायर है, क्यूब है, जोड़ना घटाना, फिर आप अदर लॉजिक की तरफ जाओगे। चलो अगला क्वेश्चन है आपके सामने। देखो ये क्वेश्चन है आपके एनालॉजी का। इसने दिया है कि विक्ट्री के सामने क्या दिया है, जॉय। विक्ट्री का मतलब क्या होता है, इसका मतलब होता है जीत। जब आप, आपको जीत मिलती है किसी चीज की तो आप जॉय मतलब क्या हो जाओगे, खुश हो जाओगे, राइट। कब हो गए? यदि आप जीतोगे तो आप क्या हो जाओगे, खुश हो जाओगे, ठीक है। इसी प्रकार यहां पर एक वर्ड दिया है सॉरी, ठीक है, इसका क्या मतलब होता है? इसका मतलब होता है दुख। दुख आदमी को कब होता है? जब हारते हैं तब। देखो जीतते हैं तब क्या मिलती है? खुशी मिलती है। यदि आप हार जाओगे तो आपको क्या मिलेगा? दुख मिलेगा। इसका मतलब क्या है? इसका मतलब है आपका दुख। दुख कब होगे? हार जाओगे। हारने का मतलब पहला ऑप्शन दे रखा आपको डिफेक्ट, तो ये ऑप्शन आपका बैठ जाएगा, बिल्कुल ठीक है। जीतने से क्या मिलती है? खुशी, तो हारने से क्या मिलता है? दुख मिलता है। यदि आप कभी हारोगे तो आपको क्या होगा? दुख होगा, तो आपका ऑप्शन आ जाएगा फर्स्ट, डिफेक्ट। चलो <coughs> फिर से आपको एनालॉजी का क्वेश्चन है, फिर से आप ऐसे नहीं कहोगे ये सीरीज का क्वेश्चन है, नहीं, एनालॉजी का क्वेश्चन है। उसके अंदर लॉजिक आपको अलग लगाना था, या इसके अंदर लॉजिक आपको अलग लगाना है। तो यहां पर देखो आप एक बात सोचो, आप तेरह का जो स्कोर होता है वो कितना होता है? 169। बिल्कुल आसान क्वेश्चन है, क्या करना, तेरह का स्कोर होता वो होता है 169, तो यहां पर देर का है 289, ये किसका स्कोर होगा? तो एक बात सोचो आप <coughs> ये जो स्कोर होता है आपका, ये स्कोर होता है 17 का, 17 का स्कोर होता है 289। तो आपको स्क्वायर है क्यूब है ये याद होने चाहिए। यदि आपको स्क्वायर क्यूब याद नहीं हुए तो क्वेश्चन के अंदर आपको क्या आएगी? समस्या आएगी। तो ये किसका स्कोर था भाई? 17 का, तो आपका आंसर क्या आया? 17, 17 करेक्ट आंसर है। चलो नेक्स्ट क्वेश्चन की बात करते हैं। नेक्स्ट क्वेश्चन के अंदर आप क्या लॉजिक लगा के देखोगे, ये क्वेश्चन है आपके कोडिंग डिकोडिंग से क्वेश्चन पूछा गया है, तो ध्यान दो। यहां पर, यहां पर आपको एक वर्ड दिया है ट्रेन, क्या दिया है? ट्रेन नाम का एक वर्ड दिया है, ये ट्रेन। इसके सामने जो वर्ड दे रखा है इसके अंदर आपको क्या करना है, डब्लू है, यू है, डी, एल और क्यू। कितने प्लस हो रहे हैं कितने माइनस हो रहे हैं ये देखने हैं। ऐसे के ऐसे किसके अंदर करोगे आप? बस के अंदर, राइट। मतलब कहने का मतलब यह है कि इस वर्ड के साथ में ट्रेन का इसके साथ में क्या रिलेशन है, वो का वो रिलेशन आप बस के साथ में बैठाओगे तो आपका आंसर आ जाएगा। चलो एक बात बताओ आप, ये टी आता है, टी कितने पर आता है? 20 पर। ये कितने पर आता है? ये आता है आपका 23 पे। तो कितने का गैप है? तो अपन बात करेंगे यहां पर जो प्लस हुआ है क्या वो 3 प्लस हो रहा है कि नहीं हो रहा है? तो यहां पर इन दोनों के बीच में जो गैप है वो क्या है? 3 प्लस हो रहा है। क्यों? ये 20 पर, ये 23 पर, 3 जुड़ गए। देखो आर 18 पर, ये 18 से 21, यू कितने पर आता है? 21 पर आता है। तो आपको बार <coughs> बार बार इनके नीचे नंबर नहीं लिखने, नंबर लिखने से आपका टाइम वेस्ट होगा एग्जाम के अंदर, ठीक है। तो आपको सबको नंबरिंग तो पहले से याद होनी चाहिए, उसके बाद आपको पता होना चाहिए आर का मतलब यहां पर 18 लिखा हुआ है, एन का मतलब 14 लिखा हुआ है, डब्ल्यू का मतलब 23 लिखा हुआ है। ये सारी चीजें आपके क्लियर होनी चाहिए।
तो ये 18 था, 18 से 21 कितना का गैप है? 18 से 21, 19, 20, 21, फिर भी कितना का गैप है? 3 का गैप है। तो फिर क्या हो रहा है? 3 प्लस हो रहा है। ए से डी, ये 1 है, ये 4 है, फिर से आप क्या कहोगे? 3 प्लस हो रहा। आई 9 पर, एल 12 पर, 9 से 12, फिर से गैप कितना का है? 3 पर। अब देखो एन कितने पर आता है? एन आता है 14 पर, क्यू कितने पर आता है? 17। तो 14 के बाद देखो 15, 16, 17, फिर से कितने का गैप है? 3 का। तो क्वेश्चन आपका ये हुआ कि हर अक्षर के अंदर आप क्या करो, तीन तीन जोड़ दो तो आगे वाली वैल्यू आपके सामने आ जाएगी। अब एक बात सोचो, बी दे रखा है, बी कितने पर आता है? 2, और 2 के अंदर कितने जोड़ोगे? 3, 2 और 3 कितने हो जाएंगे? 5। तो 5 पर क्या आएगा आपके पास में? 5 पर आता है ई। आगे देखो यू, यू कितने पर आता है? 21 पर। 21 के अंदर कितने जोड़ोगे? 3, 21 के अंदर जोड़ो 22, 23 और 24, 24 पर क्या आ जाएगा आपके पास में? एस, एक्स। चलो अगला क्या वर्ड है? अगला है एस। एस के अंदर आप कितने जोड़ोगे? तो एक बात सोचो, एस आता है 19 पर, 19 के अंदर कितने जोड़ दो आप? 19 के अंदर 3 जोड़ दो, 20, 21 और 22, 22 पर क्या जाएगा आपके पास में? वी। ऐसा कोई भी यदि ऑप्शन आपको दिख रहा है वही आपका राइट आंसर हो जाएगा। तो देखो ई, एक्स और वी आपका क्या है? राइट आंसर, और राइट आंसर आ चुका है आपका सी। चलो <coughs> अगला क्वेश्चन देखो, फ्लो के बराबर क्या दिया है? रिवर। रिवर किसको कहते हैं? रिवर कहते हैं नदी को। रिवर किसको कहते हैं? नदी को। आपको यह देखना कि इन दोनों के बीच में जो लॉजिक लग रहा है वो लॉजिक क्या लग रहा है। ये जो लॉजिक लग रहा है वो का वो आप स्टेनेजेट के आगे जो लॉजिक लगेगा वो आपको लॉजिक लगाना है, ठीक है। देखो रिवर क्या होती है, चलती है कि नहीं चलती है? जो नदी होती है क्या उसका पानी रुका हुआ रहता है या चलता रहता है? चलता रहता फ्लो के अंदर, राइट। तो नदी का पानी क्या होता रहता है? चलता रहता है। तो इसी प्रकार देखो स्टेनेजेट किसको कहते हैं? ये जो स्थिर पड़ा हुआ पानी होता है ना, जैसे टैंक के अंदर पड़ा हुआ है, स्विमिंग पूल के अंदर पड़ा हुआ है, उसको कहते हैं। तो देखो इन दोनों के बीच में रिलेशन क्या हुआ? फ्लो का मतलब रिवर, मतलब रिवर का क्या होता है कि रिवर चलती रहती है, चलती रहती है। तो उसी प्रकार स्टेनेजेट का मतलब यह है कि जो पड़ा हुआ पानी होता है ना, पड़ा हुआ पानी कहां पर होता है? मतलब स्थिर पानी कहीं जा नहीं रहा, नहीं इधर उधर हो रहा है, वो होता पुल के अंदर। देखो बरसात का पानी इधर उधर चला जाता है और स्ट्रीम का पानी चला जाता है, कैनल का पानी चला जाता है। तो ये सारे पानी रुकते नहीं है, एक पानी एक जगह पानी रुकता कहां पर? पुल के अंदर, राइट। तो इनके अंदर जो इसके अंदर और इसके अंदर रिलेशन है वो का वो रिलेशन आपको आगे वाले के साथ लगाना था। चलो नेक्स्ट क्वेश्चन की बात करते हैं। देखो <coughs> हाँ, नेक्स्ट क्वेश्चन ये कह रहा है आपको कि हमने आपको चार ऑप्शन दिए हैं, चार ऑप्शन के अंदर तीन ऑप्शन ऐसे हैं जिनका एक सीक्वेंस है, जिनका एक ग्रुप है, और एक इनमें से ऑप्शन ऐसा है जिसका एक सीक्वेंस मतलब वो ग्रुप के अंदर आपका नहीं आएगा।
ठीक है, तो आपको ऐसा कोई वर्ड चूज करना है इसमें से जो तीन तो एक जैसे होंगे, एक जो अलग होगा वही आपका आंसर होगा। इसने कह दिया ना कि कौन सा समूह के अंदर मेल नहीं खाता है। तो देखो एक दिया है लैंडर, ये कहते हैं सीडी को, सीढ़ियां जानते हो आप। अगला दिया है स्टेयरकेस, ये भी किसको कहते हैं, सीढ़ियों का ये एक पार्ट है। अगला एक देर का है ब्रिज और एक दिया है एस्केलेटर, ये भी सीढ़ियां ही हैं। ये जैसे बस स्टैंड है, रेलवे स्टेशन है, अपन जाते हैं वहां पर सीढ़ियां लगी हुई होती है, अपन खड़े होते हैं, अपन को ले जाकर छोड़ देते हैं, ये भी क्या है, सीढ़ियां। तो ये तीन सीढ़ियों के क्या है पार्ट, मतलब तीन तरह की अलग अलग सीढ़ियां दी है। लेकिन ब्रिज, ब्रिज आप जानते हो ना, ब्रिज जानते हो, रोडों के ऊपर जो ब्रिज बने होते हैं, अपन चलते हैं बाइक जो भी गाड़ी आड़ी लेके, तो ब्रिज। तो देखो ब्रिज किसी प्रकार की सीढ़ी नहीं है और ये तीनों किसके पार्ट है, सीढ़ियों के पार्ट है। तो आपका अलग आंसर क्या हो जाएगा, अलग आंसर हो जाएगा आपका ब्रिज, मतलब सी ऑप्शन आपका क्या है, करेक्ट आंसर है। चलो अगला क्वेश्चन आ चुका है आपके पास में। अगले क्वेश्चन के अंदर आपको क्या कह रहा है कि अगर दिए गए शब्द को, वर्णमाला किसको कहते हैं, अल्फाबेट को कहते हैं, अल्फाबेट के क्रम के अनुसार लगाया जाए तो कौन सा शब्द दूसरे स्थान पर आएगा। क्या आपके पास में क्या करना है, ये चार वर्ड है, इनको आपको डिक्शनरी के हिसाब से सेट करना है। तो फिर फर्स्ट रैंक आएगी किसी की, सेकंड आएगी, थर्ड आएगी, फोर्थ आएगी, ऐसे रैंक मिलेगी। लेकिन इसने क्या कहा है कि दूसरे स्थान पर कौन सा आएगा, सेकंड आपको क्या करनी है, सेकंड वाला प्लेस आपको बताना है। मतलब जो सेकंड रैंक आएगी ना वो किस वर्ड की रैंक आएगी, किसके हिसाब से सेट करोगे, अल्फाबेट के हिसाब से सेट करोगे। अल्फाबेट के हिसाब से मतलब डिक्शनरी के हिसाब से। जैसे अपन करते हैं ना, ए पर आता उसका पहले नाम आता है, बी पर आता उसका बाद में आता है, उसी प्रकार इन वर्ड को आपको क्या करना है, सेट करना है। तो यहां पर देखो <coughs> यहां पर देखो पी एल देर का है, पी एल है, पी एल है और पी एल है, इनसे आप अलग नहीं कर पाओगे। क्यों? क्योंकि पी एल सभी के अंदर देर का। अब अगला वर्ड देखो, यहां पर देखो पी एल के बाद ए है, पी एल के बाद ए है, पी एल के बाद ए है, ये ई है, तो ये सबसे लास्ट में ले लेंगे अपन। सबसे लास्ट में कौन सा ऑप्शन आएगा, सी। तो इसके आगे मैं पहले से लिख दूं चार नंबर, राइट। अब चलो आपके पास में ऑप्शन बचा ए, बी और डी, इनके अंदर पहले क्या आएगा, तो देखो पी एल और ए, पी एल और ए, पी एल और ए, ए तक तो कॉमन है, ए के बाद यहां पर देखो एन है, यहां पर आई, देखो एन चौदह पर आता है, आई नौ पर आता है, वाई पच्चीस पर आता है। तो सबसे पहले क्या आएगा, सबसे पहले आएगा आपका बी ऑप्शन, एक नंबर लगा दूं इसके आगे, राइट। चलो <coughs> यहां पर है आपके पास में पी एल ए और आगे दिया एन। अब आपके पास में ऑप्शन बचे कितने हैं, दो के आगे तो आपने नंबर लिख दिए, ऑप्शन बचा ए और डी, इन दोनों के अंदर देखो पहले क्या आएगा, देखो पी एल ए तक तो कॉमन है, ए तक कॉमन है, अब अगला है एन और ये है वाई, तो देखो एन चौदह पर आता है, वाई पच्चीस पर आता है। तो एक बात बताओ आप, सबसे पहले कौन सा लिया आपने, सबसे पहले लिया एक नंबर पर ये, तो ये कितने पर आ जाएगा, दो पर, तो ये जो बच गया कितने पर आएगा, तीन पर।
तो जो फर्स्ट रैंक आएगी वो किसकी आएगी, फर्स्ट रैंक तो क्या यहाँ पर रैंक तो नहीं बोल सकते अपन, डिक्शनरी के हिसाब से सेट कर रहे हैं। तो सबसे पहले कौन से वर्ड का यूज होगा, वो होगा बी का। तो इस टाइम पूछा कि सेकंड नंबर पर किसका यूज होगा, सेकंड नंबर पर हो जाएगा आपका फर्स्ट वाले ऑप्शन का। तो आपका करेक्ट आंसर क्या होगा, फर्स्ट ऑप्शन। कुछ नहीं करना, बिना सोचे समझे वर्ड को पढ़ना ना पढ़ना, इससे कुछ नहीं करना आपको, आपको क्या करना है, डिक्शनरी के हिसाब से सेट करना था। चलो अगला क्वेश्चन है आपका, तो देखो अगला क्वेश्चन आपको क्या कह रहा है, <coughs> इसने पूछा है आपका वाटर इमेज। अब देखो वाटर इमेज के आपके हर पेपर के अंदर क्वेश्चन आ रहे हैं। वाटर इमेज के अंदर क्या करना होता है, किसी भी चीज का उल्टा कर दो, टॉप का पार्ट बॉटम में और बॉटम का पार्ट टॉप के अंदर। इसके अलावा आपको कुछ भी काम नहीं करना है। इस पूरा का पूरा ये जो वर्ड दिया ना, इसको क्या कर दो आप, उल्टा कर दो। तो देखो उल्टा कैसे करोगे, ए को ऐसे घुमा दो आप, और एक देर का ना ए को भी, ये जो लाइन इस साइड में है ना, इस साइड में साइड कभी चेंज नहीं करोगे वाटर इमेज के अंदर। वाटर इमेज के अंदर टॉप का पार्ट बॉटम और बॉटम का पार्ट टॉप होता है, कभी भी साइड चेंज नहीं होती है। चलो तो ये ऐसे हो जाएगा। आगे आया आपके पास में एम, एम क्या बन जाएगा, डब्ल्यू। आगे क्या देर का है, थ्री, थ्री को क्या करोगे आप, थ्री हमेशा कैसे होता है, ऐसे, जो नीचे वाला पार्ट होता है ना वो होता बड़ा और ऊपर वाला पार्ट कैसा होता है, छोटा होता है। तो इसको घुमा दो <coughs> अपन तो एक जैसा ही लिख रहे हैं क्योंकि थ्री को क्या कर रहे हैं अपन इस तरह, तो अपन एक काम करो, ऊपर बड़ा पार्ट कर दो, नीचे वाला छोटा कर दो, ठीक है। आगे देर का बी, बी का उल्टा कर दो, ये जो गोला देर का ऊपर की तरफ कर दो, ठीक है। चेक करो क्या फर्स्ट ऑप्शन ऐसा ही है क्या, देखो ए सही है, एक गलत देर का है, वन है जो उसको क्या दे दिया गलत। ये जो ऊपर वाला जो डैश है नीचे की तरफ लगेगा, तो ये ऑप्शन आपका क्या है, गलत। चलो इसकी बात करें, इसके अंदर इन्होंने एक का जो डैश है ना चेंज कर दिया उधर, साइड चेंज नहीं होगी, तो दोनों ऑप्शन गलत। अब देखो इसके अंदर ए भी सही है, एक भी सही है, तीन भी सही है, तीन भी सही है, बड़ा वाला गैप ऊपर है और ये भी सही है, तो राइट ऑप्शन कौन सा हुआ, तीन। अब इसके अंदर आप बात करोगे चौथे ऑप्शन की, तो आप क्या होगे, इसके अंदर क्या चेंज था, इसके अंदर तीन को गलत लिख दिया था, यही गलत था, बाकी कुछ भी गलत नहीं था। तीन को क्या करना था, साइड चेंज कभी नहीं होती है, हमेशा ध्यान रखना वाटर इमेज के अंदर साइड चेंज नहीं होती है, टॉप का पार्ट बॉटम में जाता है, बॉटम का पार्ट किधर जाता है, टॉप में। यही काम करना, इसके अलावा आपको किसी प्रकार का काम नहीं करना है। तो आपका जो राइट आंसर आएगा वो आएगा तीन नंबर ऑप्शन, ठीक है। चलते हैं नेक्स्ट क्वेश्चन की तरफ। नेक्स्ट क्वेश्चन पढ़ो, आपको एक छोटा सा हल्का सा एक क्वेश्चन दिया है एन इसका क्लासिफिकेशन का। ये जो आपके पास में तीन वर्ड है ना, इन तीनों वर्डों में से तीन का तो क्या बन जाएगा, एक ग्रुप बनेगा, एक ऐसा होगा जिसका ग्रुप नहीं बनेगा। बड़ा आसान है। आइज आंख की बात कर रहा है, ईयर कान की बात कर रहा है, हेड सर की बात कर रहा है, एक दिया है स्कार्फ, स्कार्फ जानते हो दुपट्टे की बात कर रहा है। ये तीनों के तीनों क्या है, बॉडी के पार्ट हैं। क्या ये बॉडी का पार्ट है क्या स्कार्फ? ये नहीं है। तो आपका राइट आंसर क्या हुआ, राइट आंसर है आपका डी ऑप्शन क्या है, एकदम से करेक्ट आंसर।
चलो नेक्स्ट क्वेश्चन की बात करते हैं। यहां पर जो आपके पास में सीरीज बन रही है ये है नंबर वाली सीरीज। नंबर सीरीज का आपने पहले भी क्वेश्चन करा था, फिर से ये क्वेश्चन रिपीट हो गया। मतलब आपको नंबर सीरीज के बहुत ज्यादा क्वेश्चनों की प्रैक्टिस करके एग्जाम के अंदर आपको जाना है। चलो ध्यान दो। <coughs> अब देखो आप यदि इनके बीच में डिफरेंस निकालोगे तो डिफरेंस कैसा आ रहा है, तो यहां पर देखो एक का डिफरेंस आ रहा है, फिर यहां पर कितने का आया, दो का डिफरेंस है, फिर यहां पर कितने का है, दो का। यहां पर देखो सात से ग्यारह कितने का डिफरेंस आ रहा है, चार का। फिर यहां पर जो डिफरेंस आया वो दो का। मतलब सही से आपकी सीरीज बन नहीं रही है, क्योंकि अपने सबसे पहले बात करी कि सबसे पहले आप डिफरेंस निकाल के देखोगे, लेकिन डिफरेंस चलो एक था, एक के बाद दो हो गया, दो के बाद यहां पर डबल बार क्या आना चाहिए था, चार आना चाहिए था, या फिर यहां पर दो के बाद वापस एक आ जाता, फिर ऐसे तो कोई सीरीज बन सकती थी, लेकिन ये कोई सीरीज नहीं बनी, एक आया फिर दो आया फिर चार आ गए फिर दो आया, अब आगे क्या आएगा पता नहीं, कुछ नहीं कह सकते। तो देखो ये सारे के सारे है ना विषम नंबर है, ओड नंबर है, <coughs> ठीक है। तो देखो जो दो है इसके अंदर यदि आप डिवाइड करोगे तो या तो दो का होगा या फिर एक का होगा, ठीक है। चलो <coughs> अभाज्य संख्या है, प्राइम नंबर है, सारे के सारे क्या है, अभाज्य संख्या प्राइम नंबर, जिसके अंदर किसी का भी भाग नहीं जाता, या तो खुद का जाता है या एक का जाता है। ऐसी संख्या लेनी है आपको क्रम से। तो वो सबसे पहले कौन सी संख्या आती है, दो। दो के बाद क्या आता है, तीन। तीन के अंदर भी तीन का भाग जाएगा या किसका जाएगा, एक का जाएगा। पांच के अंदर देख लो, सात के अंदर देखो, ग्यारह के अंदर देखो, तेरह के अंदर देखो। तेरह के बाद यदि अपन बात करें चौदह, चौदह में तो सात का चला जाएगा, पंद्रह की बात करें तो तीन का पांच का चला जाएगा, सोलह में आठ का दो का चला जाएगा। तो डायरेक्ट वैल्यू कौन सी आएगी, अब आएगी आपके पास में सत्रह। सारे के सारे प्राइम नंबर लेने थे आपको सीक्वेंस के हिसाब से, अभाज्य संख्या, राइट। तो आपका आंसर आना चाहिए था भाई सत्रह, सत्रह आपका एकदम से क्या है, करेक्ट आंसर। <coughs> चलो नेक्स्ट क्वेश्चन की बात करते हैं। वेन डायग्राम का क्वेश्चन पूछा गया है और यहां पर क्या क्या दे रखा है आपको, पूछा है वेन डायग्राम बनाना है देश का, कंट्री की बात कर रहा है, नेपाल की बात कर रहा है और भारत की बात कर रहा है। क्या नेपाल और भारत दोनों देश है कि नहीं है? बोलो। नेपाल अलग देश है, भारत अलग देश है, लेकिन दोनों देश है कि नहीं है, कंट्री है कि नहीं है? कंट्री तो बिल्कुल राइट है। तो इनके बीच में आप रिलेशन किस प्रकार से निकालोगे, तो देखो रिलेशन निकालने के लिए ये एन का मतलब नेपाल, बी का मतलब भारत, <coughs> ये किसके अंदर ले लोगे, ये ले लोगे सी का मतलब कंट्री, राइट ऑप्शन हो जाएगा। नेपाल और भारत दोनों आपके हो गए एक गोले में कैसे आएंगे, दोनों देश अलग अलग है, क्या दोनों एक एक कंट्री है कि नहीं है? कंट्री तो दोनों ही है, देश तो दोनों ही है, तो देश वाले गोले के अंदर दोनों आ जाएंगे। तो ऐसा जो ऑप्शन दे रखा आपको वो दे रखा ए ऑप्शन के अंदर, ए ऑप्शन आपका क्या है, राइट आंसर है। चलो नेक्स्ट क्वेश्चन की बात करते हैं। नेक्स्ट क्वेश्चन के अंदर आप लॉजिक लगा के देखो क्या लॉजिक लगता होगा नंबर सीरीज का। नंबर सीरीज का यह तीसरा क्वेश्चन है, इसी पेपर की बात करें तो तीसरा क्वेश्चन अपन करना चाह रहे हैं, तो इसका मतलब नंबर सीरीज तीन क्वेश्चनों की बात करें तो तीन का डबल छह नंबर की तो एक सीरीज का क्वेश्चन आ गया एक ही पैटर्न का, और आगे हो सकता है फिर से सीरीज का क्वेश्चन आ जाए।
<coughs> तो देखो पांच से ग्यारह, यहां पर बात करें पांच से ग्यारह के अंदर जो डिफरेंस है वो डिफरेंस कितने का है, सिक्स का। यही है, पांच से ग्यारह डिफरेंस कितने का आया, सिक्स का। चलो अब एक बात सोचो आप, ग्यारह से उन्नीस कितने का डिफरेंस आ रहा है, तो आठ का डिफरेंस आ रहा है। इन दोनों के बीच में जो डिफरेंस आया वो डिफरेंस कितना का है, दस का। तो अब डिफरेंस कितने का आना चाहिए, बारह का। बारह के बाद में डिफरेंस कितने का आना चाहिए, चौदह का। क्या इसी प्रकार के सीक्वेंस चल रहा है, चल रहा है। तो अब उनतीस के अंदर कितने जोड़ने पड़ेंगे आपको, ये जो आपको ट्वेंटी नाइन दे रखे हैं इसके अंदर कितने जोड़ दो, ट्वेल्व जोड़ दो। तो नौ और दो कितने होते हैं, ग्यारह, दो और एक तीन और एक चार, फोर्टी वन आपका क्या है, करेक्ट आंसर है। तो यहां पर आप क्या लिखोगे, यहां पर लिखोगे फोर्टी वन। फोर्टी वन के अंदर आप क्या जोड़ोगे, फोर्टीन जोड़ोगे। देखो एक और चार पांच, चार और एक पांच, बिल्कुल राइट है, लॉजिक बिल्कुल ठीक लग रहा है। तो यहां पर जो आपका करेक्ट आंसर आएगा वो करेक्ट आंसर आएगा आपका फोर्टी वन। तो करेक्ट आंसर हो चुका फोर्टी, फोर्टी वन। चलो नेक्स्ट क्वेश्चन की बात करते हैं। और नेक्स्ट क्वेश्चन देर को देखो एक वर्ड दे रखा है, हाँ सर डिस्टर्ब हो जाएंगे सर, हाँ भाई नेक्स्ट क्वेश्चन है आपका थर्टी नंबर। देखो थर्टी नंबर क्वेश्चन के अंदर क्या करना है आपको, एनालॉजी का क्वेश्चन है। एनालॉजी क्या कहती है आपको, फर्स्ट जो आपको वर्ड दे रखा है, सेकंड जो वर्ड दे रखा है, इन दोनों के बीच में क्या रिलेशन है वो का वो रिलेशन आपको तीसरे के साथ में आपको निकाल के देखना। क्या करना है कि फर्स्ट वर्ड और सेकंड वर्ड के बीच में जो रिलेशन आ रहा है वो का वो आपको आगे वाले के साथ में रिलेशन निकाल के देखना है। तो अब देखो आपको क्या दे रखा है, फीस का, फीस मतलब मछली की बात कर रहा है, ठीक है, फीस का गिल्स के साथ में क्या रिलेशन है, उसी प्रकार मैन का किसके साथ में रिलेशन होगा। तो देखो आप जो सांस लेते हो, ऑक्सीजन लेते हो, वो किसे लेते हैं अपन, फेफड़ों से। फेफड़ों से क्या आपका जो काम है वो क्या काम है, फेफड़ों से अपन क्या करते हैं, ऑक्सीजन लेते हैं और कार्बन डाइऑक्साइड क्या करते हैं, छोड़ते हैं। तो आपका जो फेफड़ों का काम करता है एक आदमी का, मैन का, तो यहां पर देखो आगे पूछा आपको मैन के बराबर में क्या आएगा। पहले तो इन दोनों का रिलेशन समझो, इन दोनों के बीच में क्या रिलेशन है। मछली जो सांस लेती है, जो अपने मच जो इंसान का फेफड़े काम करते हैं ना, वो का वो मछली का कौन करता है, गिल्स। उसी प्रकार मैन का क्या लिखोगे आगे, वो लिखोगे आप लंग्स। लंग्स का मतलब क्या है, फेफड़े। तो देखो मछली का ये एक प्रकार का क्या है, फेफड़ा, इससे ही क्या करती है, ऑक्सीजन लेती है, कार्बन डाइऑक्साइड छोड़ती है। उसी प्रकार मैन के लिए क्या होगा, फेफड़े। फेफड़े मतलब लंग्स। आपका राइट ऑप्शन कौन सा आ गया, सी ऑप्शन। ठीक है, तो दोनों वर्डों के बीच में आपको रिलेशन निकालना था। ये क्वेश्चन है आपका नॉन वर्बल का। <coughs> तो देखो इसके अंदर आपको करना क्या है कि दिए गए विकल्प, विकल्प कितने हैं, मतलब ऑप्शन कितने हैं आपके पास में, इसने बोला पांच ऑप्शन है। अब कहा पांचों ऑप्शनों में से कौन सी आकृति डी में प्रश्नवाचक चिन्ह के स्थान पर आएगी। प्रश्नवाचक चिन्ह जो आपको मार्क करके दिया है क्वेश्चन के अंदर मार्क करा है डी फिगर के अंदर, इसके अंदर, तो इसके अंदर कौन सी सीरीज आएगी। तो देखो आपको अलग सीरीज बनानी, सीरीज कैसे, पहले ये देखो लाइन ऐसे थी, फिर इस लाइन को आगे चढ़ा दिया, ठीक है, फिर ये लाइन ऐसे कंप्लीट हो गई, तो अब ये लाइन क्या होगी, यहां से घूमेगी भाई। देखो पहले इस प्रकार थी, फिर इस प्रकार थी, फिर इस प्रकार थी, अब तो लाइन ऐसे घूमेगी, और ऐसे घूमने वाली लाइन यहां तक तो पहले ही थी, ऐसे घूमने वाली लाइन है इस ऑप्शन के अंदर, इसमें है क्या, गलत, ये सारे के सारे गलत ऑप्शन है। <coughs> तो देखो ये जो लाइन थी ये तो पहले ही थी, अब अगली लाइन यहां पर खींचेंगे और अगली सीरीज आपकी क्या बनेगी, एक नंबर ऑप्शन, एक नंबर ये आपका क्या हो चुका है, करेक्ट आंसर हो चुका है। चलो नेक्स्ट क्वेश्चन की बात करते हैं, और नेक्स्ट क्वेश्चन ये कह रहा है आपका, उस शब्द को चुनिए जो दूसरे शब्दों के समूह से मेल नहीं खाता है। मतलब एक ऐसा वर्ड है जो ओड ओड वर्ड है जिसका, देखो ये जो आपको चार वर्ड दे रखे हैं ना, इसके अंदर आपको एक लॉजिक लगाना है, जिस लॉजिक के अंदर तीन वर्ड तो एक जैसा लॉजिक लगेगा, एक वर्ड ऐसा होगा जिसके अंदर अलग लॉजिक लगेगा, ठीक है। इन वर्ड के अंदर क्या होता है कि कभी कभार बिना सोचे समझे यदि क्वेश्चन बन जाता है ना एग्जाम के अंदर, फिर उसके अंदर कंफ्यूजन रहता है, ठीक है, कि ये भी आंसर हो सकता है, ये भी आंसर हो सकता है, ये भी आंसर हो सकता है, ठीक है। तो इसका मैं आपको क्या कंफ्यूजन वाला आंसर बता रहा हूं, कंफ्यूज रहेगा आपको क्योंकि क्वेश्चन ही कंफ्यूज करने वाला साइकोलॉजी का क्वेश्चन है, ठीक है। सन, सन आप जानते हो ना, सूर्य की बात कर रहा है, ठीक है, ये क्या है आपका सन, सूर्य की बात कर रहा है, ठीक है। प्लेनेट्स किसको कहते हैं, जो ग्रह होते हैं ना अपने, जितने भी ग्रह होते हैं, ग्रह का एक समूह किसको कहते हैं, प्लेनेट्स। स्टार किसको कहते हैं, ये बात कर रहा है तारे की बात कर रहा है, सितारे की बात कर रहा है, ठीक है। एक है सैटेलाइट्स, ठीक है, <coughs> ये क्या है, सैटेलाइट। अब देखो इसके अंदर दो तीन लॉजिक लगाए तो अलग अलग आंसर आएगा, मैं मेरे हिसाब से लॉजिक बता रहा हूं, बाकी इसके अंदर मैं ज्यादा कुछ नहीं कहूंगा। तो देखो ये कह सकते हैं सूर्य है, ग्रह है, तारा है और सैटेलाइट है। तो मैं मेरे हिसाब से यदि आंसर बताऊं तो इसका राइट आंसर क्या होना चाहिए, सन होना चाहिए। क्यों? ये बाकी देखो सारी की सारी चीजें, ये सिंगल चीज है, सन क्या है, सूर्य क्या है, एक सिंगल है। बाकी कोई किसी प्रकार का प्लेनेट्स क्या है, एक ग्रह का जो समूह होता है, जितने भी ग्रह होते हैं ना वो सारे किसने किसके अंदर आते हैं, प्लेनेट्स के अंदर। और तारे भी बहुत सारे हैं और सैटेलाइट भी बहुत सारी हैं, और ये सन एक है। या फिर ये सारे के सारे देखो सन है, प्लेनेट्स है, स्टार्स है, ये प्रकृति की बनाई हुई चीजें हैं। ये सैटेलाइट तो अपने भी बना के भेज, भेजते हैं ना ऊपर, इसमें भी टाइम पीरियड फिक्स होता है। तो इसके अंदर ऐसे लॉजिक लगाए तो सैटेलाइट भी आ सकता है, और ऐसा लॉजिक <coughs> लॉजिक लगाए तो सन भी आंसर आ सकता है। इसके बारे में मैं ज्यादा कुछ नहीं कहूंगा, मैं मेरे हिसाब से जो लॉजिक लगाया है वो लॉजिक लग रहा है सन। इसके अंदर वैसे दो तीन लॉजिक लग रहा है, तो इसके बारे में अपन ज्यादा चर्चा नहीं करेंगे। चलो अगला क्वेश्चन आ चुका है आपका, ब्लड रिलेशन का क्वेश्चन है, बड़ा अच्छा क्वेश्चन है, पढ़ो।
<coughs> चलो क्वेश्चन क्या कह रहा है, क्वेश्चन कह रहा है कि अगर माया रिचा की दादी के भाई की इकलौती बेटी है, कंफ्यूज कर दिया आपको, पढ़ो क्वेश्चन को, क्या कहा है कि अगर माया नाम की जो लड़की है वो क्या है, जो रिचा की क्या होगी दादी, और दादी का भाई और भाई की इकलौती बेटी है, तो माया की बेटी का रिचा के साथ में क्या रिलेशन होगा। चलो इसको डायग्राम बना के समझाता हूं मैं। सबसे पहले अपन बात करते हैं रिचा की। यहां पर कौन बैठी है, रिचा, राइट। चलो अब क्या कह रहा है, अब कह रहा है कि रिचा की दादी, ये रिचा की क्या है भाई, दादी। किसकी बात कर रहा है, ग्रैंड मदर की बात कर रहा है, ठीक है। दादी के भाई, ग्रैंड मदर्स के किसकी बात करी है, ब्रदर की बात कर रहा है, भाई की बात कर रहा है। ये दादी का क्या है, भाई। अब क्या कह रहा है, दादी के भाई की इकलौती बेटी है, कौन है, माया। क्या बोला देखो, माया रिचा की दादी के भाई की इकलौती बेटी है। दादी का जो भाई होगा और भाई की इकलौती बेटी, भाई की इकलौती बेटी कौन है, वो है आपकी माया, राइट। लेकिन आगे बोला है तो माया की बेटी, ये माया, और यहां पर किसको बैठा होगा आप, माया की बेटी को। अब बोला है कि माया की बेटी का, ये जो माया की बेटी है ना, माया की बेटी का रिचा के साथ में क्या रिलेशन है। पहली बात तो ये क्वेश्चन आपको समझ में आया कि नहीं आया। इंग्लिश में तो ये कह रहा है, हिंदी के अंदर कह रहा है कि if Maya is the only daughter of Richa's grandmother's brother, how is Maya's daughter related to Richa. ये जो माया की जो बेटी होगी वो रिचा के लिए रिलेशन में क्या लगेगी, वो आपको निकाल के देखना है। पहली बात <coughs> यह ब्लड रिलेशन से क्वेश्चन पूछा गया। ब्लड रिलेशन कहता है कि पहले वाला कैंडिडेट और सामने वाला जिस कैंडिडेट की बात कर रहा है उन दोनों के बीच में खून का रिश्ता होना चाहिए, ब्लड रिलेशन होना चाहिए। लेकिन इनके बीच में किसी प्रकार का कोई ब्लड रिलेशन नहीं है, किसी प्रकार का ब्लड रिलेशन नहीं है। लेकिन जो आपका एग्जाम हुआ था उस एग्जाम ने इसका आंसर कहा था कजन। और पहली बात सुनो, कजन किसको कहते हैं? कजन यदि अपन के रियल भाई बहन को छोड़ के जितने प्रकार के भाई बहन बच गए वो सारे के सारे कजन मानते हैं, इसलिए उन्होंने कजन माना है। बाकी ये ब्लड रिलेशन के आउट ऑफ सिलेबस का क्वेश्चन है। क्यों? ब्लड रिलेशन का क्वेश्चन तब होता है जब आप और आपके सामने जो कैंडिडेट है उसके बीच में और आपके बीच में किसी प्रकार का यदि ब्लड रिलेशन खून का रिश्ता है तो ही आप उसके साथ में ब्लड रिलेशन निकाल पाओगे। अब सुनो, आपकी दादी वो आपकी क्या लगती है? दादी। आप उसके लिए क्या लगते हो? पोता लगते हो। आपका दादा, ये आपके रिलेशन है। लेकिन आपकी दादी और दादी के मम्मी पापा है वो आपके रिलेशन में नहीं लगते हैं, ठीक है। दादी के परिवार का कोई भी आदमी, मतलब उसके दादी के क्या हुआ, दादी और दादी के मम्मी पापा भाई कोई भी है ना, और दादी की जो बहन हुई उसके साथ में आपका किसी प्रकार का कोई रिलेशन नहीं होता है। तो ये इसी प्रकार का क्वेश्चन था कि रिचा, रिचा की दादी और रिचा की दादी का भाई, तो अब रिचा का इसके साथ में किसी प्रकार का रिलेशन नहीं है। आपका रिलेशन होता है दादी तक, दादा तक। अब दादी के कोई भाई हुआ, दादी के मामा हुआ, दादी के नाना हुआ, उनके साथ और आपके साथ में किसी प्रकार का खून का रिश्ता नहीं है, राइट।
लेकिन एक बात सोचो कि रिचा, रिचा की दादी और दादी का भाई, ये दादी का भाई है, वो दादी का भाई आपके लिए कुछ भी नहीं लगता है। दादी का भाई आप ये कह सकते हो, जो दादी का भाई होता है ना वो आपके पापा के लिए क्या है, खून का रिश्ता है, क्योंकि आपके पापा के तो क्या लगेंगे, वो मामा जी लगेंगे। क्या लगेंगे, मामा जी। और आपके देखो, लेकिन ये इसकी क्या थी, इकलौती पुत्री थी। मैं आपकी बात कर रहा हूं, आपके पापा के तो रिलेशन है ही इस भाई के साथ में। जो दादी का भाई होता है, दादी का भाई क्या लगता है, दादी का भाई लगता है आपके पापा के मामा जी लगेंगे, लेकिन आपके लिए कुछ नहीं लगेंगे। इस चैप्टर की बात कर रहा हूं, ब्लड रिलेशन की बात कर रहा हूं, इसके अंदर कुछ नहीं लगता। वैसे आप तो रिश्ते निकाल के बुआ जी मामा जी जो बनाते हो ठीक है। अब देखो, आपके पापा के जो मामा जी होंगे उनकी इकलौती पुत्री, उनकी भी क्या है, इकलौती पुत्री, इकलौती पुत्री की भी पुत्री, आप ये कह सकते हो ऋचा की ये कजन लग रही है। बाकी इसके साथ में कोई किसी प्रकार का खास रिलेशन नहीं है, क्योंकि एग्जाम वालों ने और कोई ऑप्शन ही नहीं दिया तो आपने मान लिया कजन। बाकी आपका रिलेशन है ना, यहां तक तो चलो थोड़ा बहुत मान सकते हैं, लेकिन वैसे भी आपकी दादी के किसी परिवार के साथ आपका कोई रिश्ता है ही नहीं। आपके पापा का मामा है, लेकिन आपका यहां पर रिलेशन नहीं है, इसीलिए उन्होंने एक वर्ड निकाल दिया कजन। तो आपकी वैसे ये क्या लगेगी, इसने क्या पूछा था, <coughs> Maya daughter related to Richa, Richa के लिए ये क्या लगेगी, तो रिचा के लिए अपन कजन कह सकते हैं, बाकी ऐसा कोई एक्चुअल रिश्ता या एकदम क्लियर कोई रिश्ता है नहीं। तो इसका आपका आंसर क्या आएगा, कजन। चलो नेक्स्ट क्वेश्चन की बात करते हैं, और नेक्स्ट क्वेश्चन आपको पूछा है रैंकिंग के अंदर छोटे से बड़ा, बड़े कैंडिडेट को ऊपर रखोगे, छोटे को क्या रखोगे, नीचे रखोगे। पढ़ो क्वेश्चन क्या कह रहा है, अगर एक बेंच पर ओ है, पी है, क्यू है, आर है, एस है और टी अपने कद की लंबाई के अनुसार खड़े हैं, क्या कर रहे हैं, अपने कद की लंबाई के अनुसार खड़े हैं, तो बड़े को ऊपर रखो और छोटे को कहां पर रखोगे, नीचे रखोगे। अब क्या कह रहा है कि पी नाम का जो कैंडिडेट है वो ओ से लंबा है। क्या कहा है कि पी नाम का जो कैंडिडेट है वो ओ से लंबा है, ये ओ और ओ से लंबा है तो ऊपर बैठा दिया अपन ने पी को, राइट। चलो आगे चलो, क्या कह रहा है, पर वो एस से छोटा है, ये ओ से तो लंबा है पर वो एस से क्या है, छोटा है, ठीक है। अब क्या कह रहा है <coughs> क्या सिर्फ, सिर्फ मतलब ओनली की बात करी है, क्या कह रहा है कि ओनली एस है ना वो टी से लंबा है। टी से लंबा कौन है, टी से ओनली एस लंबा। इसने क्या कहा कि सिर्फ एस है ना वो टी से लंबा है, तो एस टी से लंबा। अब जितने भी कैंडिडेट बैठेंगे वो सारे के सारे इनके नीचे बैठेंगे। आगे मेरी बात समझ में, क्या कहना चाहता है कि सिर्फ एस नाम का कैंडिडेट है वो टी से लंबा है, वो टी से क्या है, लंबा। <coughs> तो इसको अपन सही बैठा देते हैं कि सिर्फ एस टी से लंबा है, टी से लंबा, ये देखो एस ये टी से लंबा है। इसने कह दिया कि सिर्फ एस नाम का कैंडिडेट है ना वो टी से लंबा है।
और टी से लंबा कोई नहीं है। इसका मतलब यह हुआ कि बाकी कैंडिडेट कहां बैठेंगे, नीचे बैठेंगे। तो पर एक बात बताओ, एस तो यहां बैठा है ऑलरेडी, एस के नीचे इसने क्या कहा, सिर्फ एस टी से लंबा, ये टी से लंबा है तो मैं टी को कहां पर बैठा हूं, क्या टी को यहां पर बैठा हूं या मैं टी को यहां पर बैठा हूं या मैं टी को यहां पर बैठा हूं, क्योंकि इन्होंने तो कह दिया कि ओ के ऊपर पी और पी के ऊपर एस, तो अब टी को कहां पर बैठा है बीच में, टी यहां पर भी बैठ सकता है, यहां पर भी बैठ सकता है, यहां पर भी बैठ सकता है, टी कहीं पर भी बीच में बैठ सकता है। इसके बारे में अपन कुछ भी नहीं कह सकते, राइट। चलो <coughs> आगे क्या कह रहा है कि आर पी से छोटा है। क्या कहा कि आर नाम का जो कैंडिडेट है ना वो पी से छोटा, ये पी और पी से छोटा आर आप कहां बैठ बैठाओगे, आर यहां पर भी बैठ सकता है और आर हो सकता है यहां पर भी बैठ सकता है। मतलब एक क्वेश्चन क्लियर नहीं है। अब आगे क्या कहा कि क्यू से लंबा है, इसने कह दिया कि आर है ना वो पी से तो है छोटा, इस पी से तो है छोटा, कहां बैठेगा, यहां बैठे, यहां बैठे, कहां बैठे, लेकिन क्यू से लंबा है, लेकिन क्यू को भी कहां पर बैठे, क्यू का क्या पता इनके बीच में बैठे, नीचे बैठे, कहां बैठे। और लास्ट में पूछा कि सबसे छोटा कद किसका है, तो ऐसे क्वेश्चन को अपन सॉल्व नहीं कर सकते हैं, इसका आंसर नहीं निकाल सकते हैं, क्योंकि इस क्वेश्चन के अंदर जो लैंग्वेज है वो एकदम क्लियर लैंग्वेज नहीं है आंसर निकालने के लिए। <coughs> पहली बात तो दिक्कत आपको यहां पर हो गई थी कि टी कहां पर बैठेगा, दूसरी बात दिक्कत यह हो गई थी आर यहां पर बैठेगा या यहां पर बैठेगा, कहां बैठेगा। तीसरी बात दिक्कत यह हो गई थी कि क्यू को कहां बैठा है। सारी दिक्कतें दिखते थी, ये डाटा क्लियर नहीं थे सारे के सारे, इन कैंडिडेट को कहां पर बैठा है, और जब तक ये डाटा क्लियर नहीं होंगे तब तक आप इस क्वेश्चन को सॉल्व नहीं कर पाओगे। चलो नेक्स्ट क्वेश्चन आ चुका है आपके सामने। ये क्वेश्चन किसका है, मैथमेटिकल ऑपरेशन का बड़ा आसान क्वेश्चन है, छोटी सी कैलकुलेशन करनी है। और देखो इस कैलकुलेशन को कैसे सॉल्व करोगे। यहां पर ध्यान दो, इन्होंने बोला है कि प्लस का मतलब क्या करोगे आप, जहां पर आपको प्लस दिया वहां पर भाग कर दो। तो कहां है प्लस भाई, ये रहा प्लस, इस प्लस की जगह आप क्या कर दो, भाग कर दो। आगे देखो गुणा की जगह क्या कर दो, माइनस, तो ये गुणा है, इसकी जगह आप क्या करोगे, माइनस करोगे। आगे बोला है कि भाग की जगह पर क्या कर दो, प्लस, तो ये भाग है, इसकी जगह आप क्या कर दो, प्लस कर दो। आगे बोला माइनस की जगह क्या कर दो, गुणा कर दो, ये माइनस है, इसकी जगह पर आप क्या करोगे, मल्टीप्लाई गुणा कर दो। इस क्वेश्चन को अब आपको सॉल्व करना है। और जब भी आप मैथमेटिकल का कोई मैथमेटिकल ऑपरेशन का कोई क्वेश्चन सॉल्व करते हो इस प्रकार के समीकरण को, तो सबसे पहले किसको सॉल्व करोगे, डिवाइड, मल्टीप्लाई, प्लस और माइनस, इस समीकरण को आप सॉल्व करोगे। तो देखो इस समीकरण को कैसे सॉल्व करोगे, सबसे पहले किसको सॉल्व करा जाता है, डिवाइड को, ठीक है। लेकिन एक बात बताओ, यहां पर डिवाइड कह रहा है दो के अंदर बारह का भाग दो, ये तो जाता नहीं है, तो एक काम करो, <coughs> इधर बारह है, लेकिन एक काम करो, छह इंटू दो कितने हैं? बारह, और ये भी बारह, कट हो गए। बारह में बारह का भाग दोगे तो कितना बच जाएगा? एक बच गया, राइट। छह का इंटू दो से करोगे तो बारह, इधर भी बारह, बारह का मल्टीप्लाई, बारह का डिवाइड बारह से कर दोगे तो कितना आ जाएगा? वन आ जाएगा। अब एक बात बताओ, सोलह के अंदर आठ जोड़ दो, सोलह के अंदर कितने जोड़ोगे? आठ। सोलह और आठ कितने होते हैं? चौबीस, और चौबीस में से ये माइनस का है, इधर माइनस का वन है, तो एक घटाओगे तो आपका जो आंसर आया है, कितना आसान आंसर आ गया, वो आंसर आया ट्वेंटी थ्री, राइट। कुछ नहीं करना, बारह का बारह में भाग दो एक, और सोलह और आठ कितना हो गए? चौबीस, चौबीस में से एक घटा दो, आपका राइट आंसर आ गया ट्वेंटी थ्री। चलो नेक्स्ट क्वेश्चन की बात करते हैं। हाँ <coughs> ये क्वेश्चन है आपको फिगर काउंटिंग से पूछा गया है। इस आकृति के अंदर आपको यह बताना है कि ट्रायंगल कितने हैं। क्या बताओगे? इसके अंदर आपको ट्रायंगल काउंट करके और आपको बताना है। त्रिभुज की बात कर रहे हैं, यहां पर लिख दिया त्रिकोण, त्रिकोण को ही क्या कहते हैं? त्रिभुज कहते हैं। इंग्लिश में इसको क्या कहते हैं? ट्रायंगल कहते हैं। तो ये आपसे <coughs> ये आपसे त्रिभुज काउंट कराना पूछ रहे हैं। क्या काउंट कराना पूछ रहे हैं? त्रिभुज, ट्रायंगल आपको काउंट करके देखना है। तो बड़ा आसान है, ध्यान दो। जब भी इस प्रकार की कोई आकृति आए आपके सामने, एक ट्रायंगल, ये कितने ट्रायंगल है? एक। मैं इसके अंदर एक लाइन खींच दूं तो ये ट्रायंगल कितने हो गए? तो मैं कहूंगा ये ट्रायंगल हो गए थ्री। कैसे? वन टू और ये पूरा मिलाकर कितना हो गया? थ्री। आगे बात समझ में। ट्रायंगल के बीच में जब भी खड़ी लाइन खींचोगे तो वो सेट कितने का हो जाएगा? वो सेट हो जाएगा आपका थ्री का। कैसे होगा थ्री का सेट, क्यों होगा वो ध्यान दो आप। इसलिए होगा कि एक तो इधर वाला ट्रायंगल, एक इधर वाला, एक पूरा ट्रायंगल। जैसे देखो आप, ये इधर वाला पार्ट अलग, इधर वाला पार्ट अलग और एक ये पूरा ट्रायंगल, तो कितना ट्रायंगल हो गए? थ्री हो गए। इसी प्रकार यहां पर देखो आप, ये कितने का सेट है? थ्री का। ये भी कितने का है? थ्री का। समझ में आ गई होगी थ्री थ्री। चलो इसके बाद में सिंगल सिंगल काउंट करना पड़ेगा। तीन और तीन कितने हो गए? छह। ये सात नंबर, आठ नंबर, नौ नंबर, दस, ग्यारह, ये बारह, ये तेरह, ये चौदह। कितने ट्रायंगल है? चौदह। चौदह के बाद में बड़ा आसान है ये एक काउंट करना, इसका नंबर पंद्रह, पंद्रह के बाद में ये भी आसान है, इसका नंबर सोलह। तो आपका जो करेक्ट आंसर आया वो करेक्ट आंसर आपका क्या है? सोलह, सिक्सटीन आंसर है आपका। इस आकृति के अंदर जो ट्रायंगल बने हैं वो ट्रायंगल कितने हैं? सिक्सटीन। कितना आसान क्वेश्चन था। चलो नेक्स्ट क्वेश्चन की बात कर रहे हैं। ये कह रहा है कि डॉग का, कुत्ते का और रेबीज के बीच में क्या संबंध है? तो संबंध यह है कि कुत्ता काटेगा कभी तो आपको जो रोग होगा वो हो जाएगा रोबीज। तो मच्छर काटने से कौन सा रोग होता है इनमें से? प्लेग, डेथ, डेथ होती है क्या मच्छर काटने से? नहीं। और एक ऑप्शन दे रखा है मलेरिया। मलेरिया कैसे होता है? मच्छर काटने से होता है। तो इसका मतलब क्या है? इसका मतलब है मच्छर। मच्छर काटने से कौन सा रोग होता है? वो होता मलेरिया। आगे बात समझ में, मतलब इन दोनों के बीच में जो रिलेशन है, इसके इसने क्या कहा कि डॉग का जो संबंध रेबीज से है वही संबंध मस्क्यूट का किससे होगा। और ये मस्क्यूट किसको कहते हैं? ये कहते हैं मच्छर को। मच्छर काटने से कौन सा रोग होता है? वो होता मलेरिया। ठीक है, चलो नेक्स्ट क्वेश्चन की बात करते हैं। ये क्वेश्चन ऐसे हैं कुछ कुछ जिसको पढ़ते ही आपका आंसर आ जाएगा, पढ़ा जीके की तरह आपका आंसर आ जाएगा। चलो <coughs> ये क्वेश्चन, इसके अंदर थोड़ा घड़ी का लॉजिक भी लगाना पड़ेगा, थोड़ा डायरेक्शन का भी लॉजिक लगाना पड़ेगा, तब मामला जम जाएगा। चलो एक मैं छोटी सी घड़ी बनाता हूं आपके सामने। ये घड़ी है यहां पर, और डायरेक्शन भी बना रहा हूं। देखो इस साइड को अपन नॉर्थ कहते हैं, इसको साउथ साउथ कहते हैं, इसको क्या कहते हैं ईस्ट, और इसको क्या कहते हैं वेस्ट। ये आपके सामने क्या है डायरेक्शन, नॉर्थ साउथ ईस्ट और वेस्ट, ये चारों आपके सामने क्या हो चुकी हैं डायरेक्शन। चलो ध्यान दो, अब यहां पर मैं घड़ी की बात कर रहा हूं। यहां पर घड़ी में कितनी बजती है? बारह, तीन, छह और नौ। ये क्या है? घड़ी। अब एक बात सोचो, इस घड़ी ने कहा है कि अगर घड़ी में तीन बज रहे हैं, इतनी बात करो तीन बज रहे हैं, तो तीन बजती है तो घंटे की सुई कहां पर रहती है? यहां पर। और मिनट की सुई कहां पर रहती है? यहां पर, राइट। जब तीन बजती है तो घंटे वाली सुई कहां पर रहती है भाई? तीन पर। और मिनट वाली सुई कहां पर रहती है? बारह पर। क्या यह बात राइट है? एकदम बिल्कुल राइट है। अब क्या कहा है, और उनको हमें दस डिग्री इस तरह घुमाना है। क्या करना है? दस डिग्री। अब डिग्री कितनी छोटी है या कितनी बड़ी है उसको तो आप छोड़ दो, ठीक है। और यदि आप मिनट वाली सुई को घुमाओगे तो मिनट वाली सुई एक मिनट के अंदर छह डिग्री घूमती है। एक मिनट में कितनी डिग्री घूमती है? जब <coughs> मिनट की बात करें तो एक मिनट के अंदर जो मिनट वाली सुई है वो छह डिग्री घूमेगी, तो दस डिग्री घूमने के लिए लगभग आप अंदाज लगा लो दो से थोड़ा कम रहेगा। इतनी आपको यहां पर डिग्री निकालनी नहीं है, डिग्री निकालनी होती तो इस कंसेप्ट को सीखते पहले तो, राइट। चलो आपको ध्यान यही रखना कि दो मिनट के आसपास चलानी इस सुई को। कौन सी सुई को? मिनट वाली सुई को। देखो उसको हमें दस डिग्री इस प्रकार घुमाना है कि मिनट हैंड की सुई उत्तर पूर्व दिशा में हो जाए। उत्तर पूर्व दिशा कौन सी होती है? इसको क्या बोलते हैं अपन? उत्तर, इसको बोलते हैं पूर्व, मतलब इस वाली दिशा के अंदर लानी। और डायरेक्शन देखो कैसे होता है, जब ये सुई बारह पर है और बारह से हल्की सी एक मिनट दो मिनट इधर हो जाएगी ना, तो फिर यही डायरेक्शन आएगा, कौन सा? नॉर्थ और ईस्ट। फिर नॉर्थ और ईस्ट के लिए यदि सुई यहां पर है तो भी नॉर्थ और ईस्ट में रहेगी, यहां पर है तो भी नॉर्थ और ईस्ट, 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 यहां पर है तो भी नॉर्थ और ईस्ट। यदि बारह से थोड़ी सी इधर चलेगी तो फिर आपका जो डायरेक्शन आएगा वो आएगा नॉर्थ और ईस्ट। तीन से थोड़ी सी ऊपर है तो नॉर्थ और ईस्ट। तो अब देखो दस डिग्री घुमाने के बाद मिनट हैंड मतलब मिनट वाली सुई उत्तर पूर्व मतलब नॉर्थ और ईस्ट की दिशा की तरफ हो चुकी है मिनट हैंड की सुई। तो आप पूछा है उत्तर पूर्व दिशा में हो जाती है our hand की सुई किस दिशा में होगी? क्या कहा इसने? <coughs> इसने कहा है कि 10 डिग्री इस प्रकार घुमाए जाए कि मिनट की सुई उत्तर पूर्व दिशा की मिनट हैंड की सुई उत्तर पूर्व दिशा की ओर हो जाए, तो ओवर हैंड की, ओवर मतलब घंटे वाली सुई की बात कर रहा है कि ओवर हैंड की सुई किस दिशा की तरफ हो जाएगी। ये आपको क्या पूछा है, क्वेश्चन पूछा है। आगे बात समझ में, ये कह रहा है कि घड़ी के अंदर आपको तीन बजानी है, ठीक है, उसके बाद इस घड़ी को रोटेट करना है, कितने डिग्री, टेन डिग्री आपको घुमाना है, ठीक है। Is a manner such that if the minute hand मतलब मिनट वाली सुई पॉइंटेड टूवर्ड द नॉर्थ और ईस्ट में घूम जाएगी, टेन डिग्री घुमाने के बाद किस डायरेक्शन में घूमेगी, वो घूमेगी आपकी नॉर्थ और ईस्ट के अंदर। नॉर्थ और ईस्ट यही डायरेक्शन है, नॉर्थ और ईस्ट। नॉर्थ और ईस्ट में घुमाने के बाद then hour hand will pointed toward which direction. अब बताओ कि यदि ये सुई आपने घुमा दी तो टेन डिग्री ये घुमा दी तो आपकी सुई यहां पर आ गई। कौन सी सुई आ गई, मिनट वाली थोड़ी सी इधर आ गई। तो अब बताओ घंटे वाली सुई क्या होगी, जब मिनट वाली सुई थोड़ी सी इधर चलेगी तो घंटे वाली सुई जो तीन पर पड़ी थी वो भी थोड़ी सी क्या होगी, नीचे, हल्की सी नीचे आएगी, ठीक है, हल्की सी नीचे तो आएगी, लेकिन अब आपका डायरेक्शन कौन सा होगा, क्या पूछा है, then hour hand will pointed toward which direction. अब जो घंटे वाली सुई है उसका जो डायरेक्शन होगा वो कौन सा होगा, वो होगा ईस्ट और साउथ। तो आपका आंसर आ गया साउथ और ईस्ट। किसी भी ऑप्शन के अंदर दे रखा है तो वही आपका करेक्ट आंसर है, साउथ और ईस्ट। दे रखा है क्या, साउथ और वेस्ट, नॉर्थ और वेस्ट, साउथ और ईस्ट। किस ऑप्शन के अंदर है आपका, डी ऑप्शन, साउथ और ईस्ट। करेक्ट आंसर आपका क्या आया है, डी ऑप्शन आपका करेक्ट आंसर है, साउथ और ईस्ट। चलो <coughs> अगला क्वेश्चन है आपका एनालॉजी का क्वेश्चन है। लव प्यार आप जानते होंगे, देखो इनका एक दूसरे का क्या वर्ड उठाने हैं आपको, ऑपोजिट उठाना है। क्या करना है, ऑपोजिट उठाने हैं, ठीक है। लव का जो संबंध हट से है, हट का मतलब क्या है, देखो लव का मतलब होता है प्यार करना किसी से, ठीक है, एक है प्यार एक है हट, मतलब एक दूसरे के दोनों क्या है, ऑपोजिट है। हट का मतलब घृणा या हो, ये वो हो गया ना, ठीक है। उसी प्रकार देखो एक है लव किसी से प्यार करना, एक है हट, क्या ये दोनों वर्ड एक दूसरे के ऑपोजिट है कि नहीं, ऑपोजिट है। उसी प्रकार आप पूछा है कि वही संबंध फ्रेंड का किससे होगा, तो ये दोस्त है, दोस्त का ऑपोजिट क्या होता है, दुश्मन, और दुश्मन को क्या कहते हैं, ये सी ऑप्शन दे रखा है एनिमिया, राइट। तो दोनों के बीच में, लव के हार्ट के बीच में जो रिलेशन है, एक प्यार करने वाला है एक ना प्यार करने वाला है, ठीक है। उसी प्रकार फ्रेंड का मतलब दोस्त, तो दोस्त का ऑपोजिट क्या हो जाएगा, दुश्मन, वो ऑप्शन में दे रखा आपको सी ऑप्शन के अंदर। चलो <coughs> ये क्वेश्चन आ चुका है आपका, किसकी बात कर रहा है? ये बात कर रहा है कि दी गई संख्या श्रृंखला को यदि दर्पण में देखा जाए, मिरर इमेज का क्वेश्चन है। और मिरर इमेज के अंदर क्या होता है कि जो भी वर्ड होता है उसको घुमा दो, लेफ्ट का राइट और राइट का लेफ्ट में घुमा दो, वही आपका आंसर होगा। इस नाम को आपको क्या करना है, इस साइड, ये मैं मानता हूं ये राइट साइड है और ये साइड कौन सी है, लेफ्ट। एक साइड होती है लेफ्ट और एक साइड होती है राइट। इस वर्ड को ऐसा कैसा क्या कर दो आप, चेंज कर दो, घुमा दो। तो घुमाओ कैसे घुमाओगे, यदि इसको आप घुमाओगे तो ये जो दो का मुंह इधर है, अब ये स्टार्टिंग भी कहां से करेगा, दो से, क्योंकि इस वर्ड को तो आप घुमा दोगे, घुमा दोगे दो कहां पर आ जाएगा, इधर आ जाएगा। इस दो को आप घुमाओगे तो ये दो बनेगा आपका इस तरह। स्टार्टिंग कहां से करेगा, दो से। जिस ऑप्शन के अंदर दो से स्टार्टिंग हो रही वही ऑप्शन सही होगा, बाकी सारे ऑप्शन भले पहले ही कट कर दो। ये ऑप्शन गलत है, ये ऑप्शन गलत है, ये ऑप्शन गलत है, इसको आंख मीच कर, आंख बंद करके टिक लगा सकते हो। क्यों? तो देखो आपको पता है इस वर्ड की साइड चेंज करनी, इस साइड चेंज करोगे तो यहां पर दो आएगा, दो के बाद देखो एक, एक का ये जो डैश इधर दे रखा है इसकी साइड चेंज करके इधर बना दो। ये जो क्यू का जो ये कट इधर लगता है ना, इसको इधर लगा दो। आगे थ्री देर का है, थ्री को ऐसे घुमा दो। आगे फोर देर का है तो फोर को ऐसे ले लो। आगे क्या है, एस, एस है ना ऐसे, तो इसको ऐसे चेंज कर दो, कर दिया। आगे क्या है, एन, एन का ये जो नीचे वाला पार्ट है ना ऊपर चला जाएगा और ए का कुछ भी चेंज होगा नहीं। इसको देख लो, ये का ये वर्ड आपको यहां पर मिल जाएगा। देखो दो के दो देर का है, एक लिखा हुआ है, क्यू है, थ्री है, फोर है, एस है, एन है और ए है। बाकी सारे ऑप्शन गलत है। बाकी मैं तो कहूँ एग्जाम के अंदर आपको पता है ये स्टार्टिंग कहां से करेगा, जब चेंज करोगे तो दो से करेगा, तो दो वाला ही ऑप्शन लो, बाकी सारे ऑप्शन क्या कर दो, छोड़ दो। चलो अगला क्वेश्चन आ चुका है आपके सामने। अगला क्वेश्चन है फिर से आपका ब्लड रिलेशन का क्वेश्चन। दो क्वेश्चन आ चुके हैं भाई इस पेपर के अंदर ब्लड रिलेशन के। पढ़ो क्या कह रहा है, ए और बी विवाहित दंपति है, give that A and B are a marriage couple. मतलब क्या है मैरिज कपल का मतलब समझ गए, एक हस्बैंड है और एक वाइफ है इसकी। तो देखो यहां पर मैं लेता हूं ए, ये है आपका ए और ये है आपका बी। ये इसमें <coughs> ये मैरिड कपल है, इसका मतलब एक हस्बैंड और एक वाइफ, लेकिन हस्बैंड वाइफ है कौन, कौन हस्बैंड है कौन वाइफ है यहां पर अपन नहीं बता सकते हैं। चलो आगे पढ़ो क्या कह रहा है, एक्स और वाई दोनों क्या है, वाई है। X R X R Y are brothers, ये एक्स और वाई दोनों क्या है, भाई है। तो यहां पर अपन कह सकते हैं दोनों ही भाई है। दोनों भाई का मतलब ये भी वाई भी भाई है, एक्स भी भाई है, मतलब दोनों मेल कैंडिडेट है। ये इसके लिए भाई लग रहा है, ये इसके लिए भाई लग रहा है, तो दोनों कौन से कैंडिडेट है, मेल कैंडिडेट है। एक्स और वाई भाई है। अब क्या कह रहा है, एक्स का ए भाई है। क्या कह रहा है कि X is the brother of A, A का भाई कौन है, तो ए का भाई हुआ एक्स। तो इसने कह दिया कि एक्स का ए, एक्स का ए भाई है।
ये एक्स और एक्स का भाई कौन है, ए। ए यदि भाई हुआ तो इसका मतलब ये हुआ कि ये तो क्या होगा, पति, हस्बैंड, और ये इसकी क्या हो जाएगी, पत्नी। अब आगे चीज समझ में, अब यदि चीज समझ में आ गई तो इसने पूछा है तो y का b के साथ में क्या रिलेशन होगा, how is y related to b, किसका रिलेशन बताना है, किसका पूछा है, y related to b, relation किसका बताओगे, y का बताओगे। यहां पर भी बोला y का, किसका रिलेशन बताओगे, y का रिलेशन आपको यहां पर बताना है। तो एक बात बताओ, <coughs> ये दोनों भाई है, ये इसका भाई हो गया, मतलब ये तीनों क्या है, ए, एक्स और वाई क्या है, भाई, और ये भाई की पत्नी है, तो ये तो इसका पति लगे, बाकी ये दो बच गए, ये तीनों आपस में क्या है, ए, एक्स और वाई, ये तीनों आपस के अंदर क्या है, ये तीनों के तीनों हैं भाई, एक भाई की ये पत्नी है, तो इन दोनों भाइयों के लिए क्या लगेगी, भाभी लगेगी। हो सकता है ये दोनों भाई क्या हो, इस भाभी के लिए देवर लगे या फिर क्या लगे, जेठ लगे। तो आपको वाई का रिलेशन बताना है, देवर होगा या जेठ होगा, दोनों को क्या कहेंगे अपन, दोनों को अपन कहेंगे ब्रदर इन लॉ। या तो वाई देवर लगेगा या जेठ लगेगा, या तो पति से छोटा होगा या पति के बड़ा होगा, लेकिन एक ऑप्शन राइट होगा, ब्रदर इन लॉ आपका क्या है, करेक्ट आंसर है। चलो नेक्स्ट क्वेश्चन की बात करते हैं। क्वेश्चन नंबर है आपका 25 नंबर, इस चैप्टर का, इस पेपर का लास्ट क्वेश्चन है आपका। तो सॉल्व करो, मैथमेटिकल का है, साइन चेंज करो, सॉल्व कर दो। कैसे करोगे, इसने बोला जहां पर प्लस दिया वहां पर माइनस कर दो, कहीं है प्लस, ये लो माइनस कर दो। आगे बोला माइनस की जगह मल्टीप्लाई कर दो, ये माइनस है तो यहां पर मल्टीप्लाई कर दो, मल्टीप्लाई की जगह डिवाइड कर दो, मल्टीप्लाई की जगह ये मल्टीप्लाई है ना, यहां पर आप क्या कर दो, डिवाइड कर दो, और डिवाइड की जगह भाई क्या कर दो, प्लस। ये आपका डिवाइड है, इसकी जगह पर आप क्या करो, प्लस कर दो। डिवाइड की जगह पर आपने क्या कर दिया, प्लस कर दिया। तो चलो प्लस कर दिया तो अब इसको सॉल्व कर लो। जब आप 5 का भाग 15 में दोगे तो कितनी बार जाएगा, <coughs> यह चला जाएगा 3 बार। अब क्या करोगे, अब मल्टीप्लाई करना पड़ेगा आपको, 5 का मल्टीप्लाई करो 3 से, कितना हो जाएगा, 15। अब देखो 3 ये है, 10 इधर है, 10 और 3 कितना हो जाएंगे, 13। 13 में से 15 घटा दो तो आपका आंसर आएगा माइनस टू। कहीं देर का है, सी ऑप्शन के अंदर देर का है, तो आपका राइट आंसर क्या आया, माइनस थ्री। ये था आपका 2018 का sainik school का पेपर। अपने 25 के 25 क्वेश्चन करके देखे हैं तो ठीक है, ठीक लेवल था, न हार्ड था न सरल था, एकदम मीडियम साइज का पेपर था। यदि आप थोड़ी सी reasoning पढ़ के जाते हो तो 25 में से 25 क्वेश्चन आप राइट करके आ सकते हो। चलो एक आध क्वेश्चन में आपसे लॉजिक नहीं लगा तो भी आप 24 क्वेश्चन तो आपको राइट करके 24 का डबल कर दो तो आपका आंसर नंबर कितने आना चाहिए, 48 नंबर आप reasoning में ला सकते हो। तो ये पेपर था आपके सामने, ठीक है। Thank you, मिलते हैं नेक्स्ट सेशन के अंदर।